तो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज हमारा Class 6th Environment का लेक्चर है। बहुत दिन हो गए थे कोई वीडियो नहीं भेजा था मैंने, थोड़ा मैं भी काम में था। और जो हमारा देखो अब चैप्टर नंबर 15 भी कंप्लीट हो गया है और ये लास्ट चैप्टर है, तो दो तीन वीडियो और भी बनाऊंगा तो ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। एंड आपकी वर्कबुक में सब कुछ कंप्लीट तो करवा दिया है, इसके बाद भी कुछ बाकी रहता हो तो आप मुझे फ़ोटो भेजना। तो अब जो चैप्टर नंबर 16 है, लुक लर्न एंड एक्सपीरियंस, मतलब देखो, उसको समझो और उसका एक्सपीरियंस करो, मतलब अनुभव करो। तो right in your classroom and at home you see many things, some of them are list here. तो आप आपके क्लासरूम में देखो और होम में देखो या फिर आसपास के इलाके में देखो तो आपको ढेर सारे ऐसे चीज़ वस्तु मिलेंगी, जैसे थिंग्स में चेयर, डोर, चपाटी, spectacles, bucket, spoon, shoes, book. What is a made of. तो ये जैसे चेयर है तो वुड, प्लास्टिक और आयरन की बनी होती है। तो ये वाली एक्टिविटी आपकी वर्कबुक में देखते हैं, तो आपका होमवर्क भी मैं उसमें दे देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखो जैसे फर्स्ट है चेयर, तो वो वुड प्लास्टिक में से बनी एंड आयरन में से। तो अब डोर है तो वो wood, plastic, iron and Sunmica, तो सनमाइका नाम के प्लास्टिक में से भी बनती है डोर। और चपाटी wheat, flour and water. स्केपकलर्स sorry spectacles मतलब ग्लास, प्लास्टिक, बकेट मतलब प्लास्टिक, आयरन, तो इन सब चीज़ों में से ये सब बनती है। स्पून है तो स्टील में से, फिर शूज़ है तो लेदर, थ्रेड, रबर और प्लास्टिक। तो जो शूज़ है वो चमड़ा होता है, उसमें से धागे, रबर और प्लास्टिक में से बनती है, बनता है सॉरी शूज़। फिर बुक है तो पेपर, गम एंड कार्डबोर्ड। तो ये वाला फर्स्ट कॉलम सॉरी बॉक्स है वो आप आपकी वर्कबुक में लिख लेना। उसके बाद है in circle which has a weight और मास। तो आपको सर्कल करना है कि जिसमें वेट और मास होता हो। वेट और मास मतलब कि उसका वजन होता हो या फिर उसका थोड़ा सा ऐसा मतलब कि उसका एक वजन होता हो, इस तरह से समझो। तो जैसे फर्स्ट है कि वाटर, तो वाटर में आपको वो करना है, जैसे वाटर को हम हाँ, वजन करते हैं ना, जैसे उसका होता है 2 लीटर 3 लीटर ऐसे। फिर उसमें आपको <coughs> क्या बोलते हैं सर्कल करना है। उसके बाद ब्रिक के, तो उसमें भी सर्कल करना है, बैग में, केरोसिन में नहीं आएगा। हम्म, उसके बाद मिल्क है, man, I, ice, wheat, stone, wood, iron. तो ये सब जो सर्कल है वो आपको कर देने हैं। फर्स्ट देख लिया, सेकंड देख लिया, सॉरी फर्स्ट वाली ये देखी थी, सेकंड। अब है collect things like leaf, nail, water, eraser, chalk. तो आपको लीफ, पत्ता, नेल, पानी वगैरह, इरेजर वगैरह लेना है। Use a pencil to draw and outline them, draw the figure, figures of various things. तो आपको ये वर्कबुक में मैं समझा देता हूँ। तो देखिए जैसे लीफ की यहाँ पे इन्होंने ड्राइंग बनाई है, तो इसी तरह से ही आपको बाकी के जो हैं नेल है, रबर है, पेंसिल है, तो इन सब के आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है यहाँ पे।
तो ये आपको आपकी वर्कबुक में ड्राइंग कर लेना है। ये वाला देखो, ये सब जो है, ये सब, ये सब जो यहाँ पे है ना, तो ये सब आपको ऊपर वाले वर्कबुक में ड्राइंग कर लेना। उसके बाद है कि take three transparent glasses and three transparent bowls. तो आपको तीन ऐसे ट्रांसपेरेंट मतलब कि कांच के आप आसपास देख पाओ ऐसे तीन ग्लास लेने और तीन बाउल लेने। Fill water stone and smoke in them and observe. तो ये वाली एक्टिविटी वर्कबुक में उसमें ही देख लेते हैं। तो देखिए, हम्म, activity take three transparent glasses, तो तीन आपको ऐसे ट्रांसपेरेंट ग्लासेस लेने हैं मतलब कि कांच वाले, एंड थ्री ट्रांसपेरेंट बाउल्स, तो तीन बाउल्स लेने हैं। Fill water stones and smoke in them, तो उसमें आपको पानी डालना है, स्टोन डालना है, एंड स्मोक माने हवा, धुमाड़ा जिसे आप कहते हैं गुजराती में। Make a right for substance that take space shape of a container, container and, and, and wrong for the one that does not change the its shape. तो आपको यहाँ पे राइट और रॉन्ग लिखना है जिसमें शेप वगैरह आता हो। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट सब्सटेंस है वाटर, तो उसमें take the shape of its container. तो देखिए जो वाटर है वो इन ग्लास में डालेंगे तो वो अपना जो कप होगा उसमें वो राइट आएगा, तो उसमें जो सब्सटेंस होता है वो उसका रूप धारण कर लेता है, तो इसमें राइट आएगा इन ग्लास बाउल में दोनों में। अब does not change shape in glass cup in the glass bowl, तो उसमें ट्रू मतलब कि रॉन्ग वाली निशानी आएगी ये वाली। ओके, कहाँ फर्स्ट में ऐसे राइट राइट और सेकंड वाले में कप में वो हमको नहीं दिखाई देते इस तरह से। डज not change shape मतलब कि अपना शेप चेंज नहीं करते इन ग्लास में नहीं, मतलब रॉन्ग रॉन्ग रॉन्ग। अब स्टोन है तो स्टोन इन ग्लास कप में takes the shape of its container, तो वो अपना जो शेप है वो नहीं करते, तो उसमें रॉन्ग रॉन्ग आएगा। और उसमें बाउल में वो अपना मतलब does not change the shape, तो वो अपना चेंज कर लेते हैं, तो ये ट्रू ट्रू आएगा। तो इस तरह से आपको लिख लेना है, तीन ही है, ठीक है, इतने नहीं है। फर्स्ट वाले में ट्रू ट्रू, सेकंड वाले में फॉल्स फॉल्स और थर्ड वाले में ट्रू ट्रू, और यहाँ पे सेकंड वाले डज not change shape वाले में। तो ये आपको आपकी वर्कबुक में लिख लेना है और आगे का हम नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। तो दो तीन वीडियो बनेंगे उसमें हम ये चैप्टर कंप्लीट कर देंगे। तो आपकी जो वर्कबुक है उसमें भी हम कंप्लीट करवा दिया है सब कुछ। इसके बाद भी आपका कुछ बाकी रहता हो तो आप मुझे फ़ोटो भेजना, तो मैं फ्री हूँगा तो आपके क्वेश्चन का आंसर भेज दूँगा। तो ये जो आज का होमवर्क है वो आप लिख लेना आपकी वर्कबुक में, और नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। Thank you.